नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Indian Railway Finance Corporation Limited, जिसको हम IRFC के नाम से जानते हैं। ये स्टॉक 152 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 5.16% का मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है 1,98,380 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 86.40% है। Book well sorry book value 38.80 है। Dividend yield 0.99% है। फेस वैल्यू 10 है। अभी के लिए स्टॉक बिल्कुल I think two hundred E M से छोटू सा नीचे ट्रेड कर रहा है। टू हंड्रेड ई एम ए one hundred fifty two point one zero है एंड प्राइस 151.82 पे है, तो छोटू सा उसके नीचे ट्रेड करा है होपफुली। एंड जो न्यूज़ आई है उसके सहारे मुझे लगता है कि ये कल इसको गोल्डन क्रॉस दे देगा। अभी के लिए स्टॉक फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे मीडियम से थोड़ा सा ऊपर है इसका PE. Gross profit margin 100 पे, जस्ट सेकंड, 100 पे इंटैक्ट है and revenue quarter on quarter increase किया था। अभी के लिए आगे हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, सबसे पहले ये कल चला गया था अपने सपोर्ट वन से नीचे, रिवर्सल इसको काफ़ी स्ट्रॉन्ग मिला है। ओपनिंग इसकी क्लोजिंग के आसपास ही रही थी। आ, कल की क्लोजिंग थी इसकी 144.35 की, आज की ओपनिंग रही है 144.35 की, बिल्कुल उसके पॉइंट पे ही ओपनिंग रही है। एंड स्टॉक फ्लक्चुएट करके नीचे भी गया था, बट आज मार्केट ने भी साथ दिया है एंड फिर इलेक्शंस एंड एवरीथिंग उसकी न्यूज़ भी आई है, तो थोड़ा सा उसके सेंटिमेंट्स से भी मार्केट कल नीचे गया था, क्योंकि अनसर्टेनिटी रहती है इलेक्शंस के टाइम पे। आपको याद ही होगा फोर्थ जून को क्या हुआ था। तो अभी के लिए मुझे ये ज़रूर लग रहा है कि उसकी वजह से रिवर्सल ज़रूर मिला है, बट ये जो रेजिस्टेंस है इसकी 153.07 की, उसको ये ब्रेक नहीं कर पाया है। एंड काइंड ऑफ ये फोर कैंडल्स हैं, थ्री कैंडल्स हैं जिन्होंने कोशिश करी है, टू तो बिल्कुल प्रॉपर प्रोमिनेंट कैंडल्स हैं जिन्होंने कोशिश करी है, जो कि रही है फ्राइडे एंड मंडे को, बट इसको ब्रेक नहीं कर पाए रेजिस्टेंस को। आज जो ये थर्ड अक्टूबर की कैंडल थी थर्सडे की, उसकी क्लोजिंग के पास ही आज इसने क्लोजिंग दी है। चैनल के अंदर ही ये स्टॉक, बट चैनल को ब्रेक नहीं कर पाया। तो बेसिकली ये जो दो रेजिस्टेंस है 153 एंड 155 की, दोनों रेजिस्टेंस थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग है। तो अभी के लिए आरएसआई जो है 36.85 पे है, काफ़ी अच्छे से करेक्ट हो चुकी है आरएसआई, बट फोर्टीज़ की लेन में जाना इसके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे नीचे थो, थोड़ा सा काम नहीं चलेगा। अभी के लिए रिवर्सल काफ़ी स्ट्रॉन्ग मिला है, ड्रैगन फ्लाई डॉजी बनाता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। ये रिवर्सल काफ़ी स्ट्रॉन्ग मिला है, हालांकि 0.16% का डाउन मूव ही अभी दिखा रहा है। दो ही दिन हुए हैं, फुली फॉर्म नहीं है कैंडल, तो आरएसआई भी फुली फॉर्म नहीं है। अभी तीन दिन और हैं इस वीक के ट्रेडिंग डेज, तो let's see, उम्मीद तो है यहाँ से रिवर्सल की एंड अच्छे मूव की। Let's see क्या होता है। 43.12 पे इसका आरएसआई ट्रेड कर रहा है, 40 से ऊपर ही रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे इस वीक में उम्मीद तो अच्छे की है, बट let's see क्या होता है। अभी के लिए चलते हैं हम एक बार बीएसई पे न्यूज़ देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे 20% का इसका प्राइस बैंड है। आज दो न्यूज़ आई हैं, दोनों बिल्कुल सेम है, तो हम एक ही न्यूज़ ओपन करके देखेंगे। तो यहाँ पे बात करी है सबसे पहले फाइनेंसिंग ऑफ 20 BOBR। तो ये होता है I think bogie open bottom rapid, I think so यही होता है, बाकी मुझे नहीं पता। तो इसका bogie open bottom rapid rakes produced under the general purpose wagon investment scheme of Ministry of Railway to NTPC for an amount up to INR 700 crore. तो 700 करोड़ का एनटीपीसी को ये सारी इन सारी बोगीज को बनाने का एंड बाकी सारी चीज़ों का लीज पे दिया गया है एंड ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। तो मुझे लगता है इस न्यूज़ के चलते हो सकता है कि कल हमें कुछ एक्शन देखने को मिले। दूसरा जो है appointment of Shri Bijoy Chaudhary as chief risk officer. तो इनके बारे में यहाँ पे बताया गया है, सारी 36 इयर्स का इनका एक्सपीरियंस है, सारा कुछ बताया गया है, आप देख सकते हैं वो। तो अभी के लिए डिलीवरी परसेंटेज चेक करते हैं, 25.49% का गया है, तो 25% का डिलीवरी परसेंटेज गया है, तो डिलीवरी परसेंटेज कुछ खास नहीं गया है। एंड पहले भी पुरानी और videos में भी मैंने आज बात करी जो बनाई है कि डिलीवर मूव तो हमें काफ़ी अच्छे मिले हैं बट डिलीवरी परसेंटेज कुछ स्ट्रॉन्ग नहीं गया है। तो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रख के चलें एंड इसमें के रास्ते में रेजिस्टेंस भी बहुत है। दूसरा, जब मार्केट इस तरीके से करेक्ट होती है और फिर रिकवरी आती है तो रिकवरी के नेक्स्ट डे भी छोटा सा हिकअप मिलता है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के चलें एंड थोड़ी सी सावधानी से चलें। अभी के लिए मैं Target कोई नहीं लेके चल रही हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि थोड़ा सा एक बार कंफर्मेशन कंफर्मेशन कैंडल मिले, उसके बाद हम लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के Target लेके चलेंगे। बट ये माहौल अब चार्ट भी बोल रहा है चीख चीख के कि वापसी लेनी है अब, बट कब लेता है ये वापसी वो थोड़ा सा कंफर्मेशन कैंडल का वेट करके चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रेस्ट आज आरवीएनएल में भी काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिला है, तो आपको पता है सेंटीमेंट्स की वजह से भी आर IRFC को मूव मिलता है। तो उन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के चले। एक बार आर एस आई फोर्टीज़ के लेन में एंटर कर जाए एंड यहाँ पे कंफर्मेशन कैंडल मिल जाए तो मुझे लगता है कि फिर माहौल बनाया जा सकता है एंड फिर कंफर्मेशन के साथ एंट्री बनाई जा सकती है। कॉन्फिडेंस एंड कंफर्मेशन दोनों। रेस्ट ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।